हाई प्रेंड्स मेरा नाम है दिपात प्रेंड्स आर बहुत दिनों से चनल पर कोई एक्सप्रिमेंट का वीडियो अप्रेंड करते हैं जो कि हमारे या आपके दिलों के बहुत ज्यादा करीब है जी आप रेंड्स हम लोग यार जब हम लोग पढ़ते थे मतलब छोटे जब हम लोग छोटे बच्चे थे जब पैंसिल से लिखते थे यानि कि एलकेजी में या फिर आपके स्कूल में बोल सकते हो तो हमाग दिना एक खुरुपाती एडिया आता था जो कि अपने दोस्तों से सुनते थे एड हमें भी कुछ ने महां पर फरक पड़ता था कि आप पेंसिल से जो कि दूधे मिक्स करके गरम करने पे रवर बैंड बनता है मतलब रवर बनता है बनता है ऐसा हम लोग को लगता था आप भूभी लगा हो गया थी आप ही मतलब मुर्मल बाते यार छोटे ज ने जाते ही जाते हैं ठीक है तो यह तो सबकी दिमाग में ख्यालाता यार पेंसिल को छील के जुल का चलुका होता है क्या इस से मतलब दुधे मिक्स करके रवर बनाया जा सकता है यार हम लोग बश्वने बहुत बार सोचे है बट ट्राइव नहीं किये है आप लोग ट्राई खिया होंगे तो फूमेंटर के जुरूपत ही एगा लेकिन इस वीडियो के अंदर लाइफ ट्राइब करेंगे क्या सच में मतलब रिजलन दिसका क्या आता है यह क्या यह रबर बन जाता है मतलब एपैंसिल को चील के दूद मतलब मिक्स करके रबर बन जा को सेर कर दिएगा यार जो लोग हमारे डीओ को की पैसा नहीं कोई पैसा नहीं लगता है को इसके कोई पैसा नहीं लगता है चाल में दूद के आप पूस्तों कर दिया करो फ्लीज कर दिया करो थायर्ट थे थैसे डूद है इन हमारे पास यहां पर थोड़ा सा दूद है जो कि यह देसी है आप डेसी हाँ थंडी के मौसम में जम चुका है है तो फटा-फट साम सबसे पफले pencil को छिलते हैं यहार गैस, पहली बार में pencil छिल रहा हूं जो कि यहाहां पर आप देख लूँ यह क्या बन रहे है? मतलब अजील तरह का यार, एक ब्यूटी फूल सा मतलब फूल बन रहा है, आपने ठाट आई करते हैं, देखते हैं कितना दिर में मतलब कैसा बनता है, ओ बाइसा, अभी यार देखो तो, क्या आपने कभी ऐसा पैंसिल चिले हुए हैं, जो कि कुछ इस परकार से बना हो, यार पहली बार मुझे देखने को मिला है, ठीके फटा फट से पैल से चिल लेते हैं, यार अभी यह बन रहा है, अभी भी बन रहा है, कोई नहीं जी देखते हैं, यार गाइस, यह रहा तिन ठोमलों का पैंसिल, जो कि तिनों का, हम लोग पता था कि छिलका ज्यादा हो जाएग तो यहाँ पर देख सकते हो कि दूद कितना अच्छा से मतलब इसमें ज्यादा हीटिंग होता है, ठीके, तो दूद को कम ही डालते हैं, जब यह खौलने लाएगा न तब इसको डालेंगे, तो फटा फट से इसको हम लोग थोड़ा सा कचूमार बना लेते हैं, यह बन गया छोखा एंड जो पेंचिल है, जो धेक सकते हो कितना कला-कला है, इसको हम लोग करते है साइड में ठीक है, ताकि यह मतलब हम लोग को रबढ़ में ना जाए, दूद हम लोग का ओबाल अब करेंद लगा उसमें एक मक्खी भी बैट चुक है तो मैं इसको भगा लेते हैं तो ना उसका भी जान चला जाएगा तो यह होगा हम लोग का पैंसिल पूरा एड कर चुके हैं और थोड़ा सा इसको देखते हैं क्या होता है क्या फरक बढ़ता है वह आपके सामने लाइब होगा ठीक है तो थोड़ा टाइमिंग हम लोग का ज्यादा होगा तो मैं वीडियो को फास्ट फरवड कर देता हूं ताकि मतलब जो होगा वह आपके सामने होगा सिर्क फास्ट फरवड कर रहा हूं ठीक है तो ज्टोड़ा और ज्यादा आड़ करते हैं और मतलु दूद में पर कच्छा डाल रहा है तो थोड़ा सा यह और ठंड़ा गया तो मुझे लगए कि दूद कम है तो ज्यादा दूद कर दे रहा है वो भी सामने देखेंगे ज़र इतना दूद खाय होते तो हम लोगे में आज फैनल तो कर रहा है वो भी आपके सामने कर रहा है ताकि आप भी मतलब आपको घर पे नग करना पड़े और कुछ नहीं तो यहां पर थोड़ा हम लोगों को वेट करना होगा तो फास्ट फरो मैं फिर कर दे रहा हूँ यार गाईज जैसा कि आप देख सकते हो यहांपे रबाट तो नहीं बना बलकि जैसा छिलका है वैसा ही देखने को हम लोगों को बिल रहा है बट गईस यहांपे मैं आपको बताऊं कि आक वहले से पता था है और आपको भी पता होगा पैंसिल के छिलके से दूद मिक्स करके गरम करें है तो रबान नहीं बनता है यह आपको भी अच्छी तरह से पता है लेकिन यार अभी तक आप भी वीडियो देख रहे हैं क्यों क्योंकि हमें मतलब इसको लाइफ देखे नहीं थे चेक नहीं किये थे तो इसलिए हम लोग को लगता था कि आर्क साहिद हो सकता है नहीं होगा इन पोसिबल है बट यहां पर कुछ डाउट होता है तो उसी को आज हम लोग किलियर कर चुके हैं तो वीडियो गाईस यह पकात मोती है थैंकू वीडियो फोर वाज टाइम